कितनी बार आए हैं आप यहाँ पे?
Sitting, Commands फॉलो करना,
चलो हाई फाई करो।
Speech,
handshake.
Eye contact, response, emotions, standing, body posture और Hearing Loss Recovery जैसी अन्य समस्याओं में भी सुधार आने के साथ-साथ हमने Neuro Doctor द्वारा इस बच्चे के लिए कही गई बातें भी सुनी,
फिफ्टी परसेंट Hearing लॉस बताया था, ठीक है? और अब तो मुझे नहीं लगता कि कहीं किसी एंगल से ऐसा लग। पहले आपके डॉक्टर्स ने क्या बोला था जो आप मुझे बता रहे थे अभी?
डॉक्टर ने बताया था ये बच्चा ना कभी ठीक नहीं होगा। और Normal और दूसरा चीज जब मैं टेस्ट करने के लिए गई थी ना इसका सीज़र्स के लिए, डॉक्टर बताया ये बच्चे का कभी Normal नहीं होगा EEG.
हाँ। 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 हाँ।
जिसे सुनकर इस बच्चे के पेरेंट्स पूरी तरह निराश हो चुके थे। और साथ ही इस बच्चे की पहले और Dr. Nishi द्वारा दिए गए Mind Programming Sessions के बाद की मेडिकल रिपोर्ट्स भी देखी, जो कि अब रिपोर्ट्स Normal आ चुकी है। आइए देखते हैं इस बच्चे की पहले की medical reports, EEG and MRI report of the child. आइए अब देखते हैं आखिर कितने Sessions लगे इस रिजल्ट तक पहुंचने में। Case West syndrome and HIE Part 8।
कितनी बार आए हैं आप यहाँ पे?
ये भी थर्ड विजिट है ये।
ये थर्ड विजिट है, ठीक है।
हाँ।
थर्ड विजिट के अंदर जो है मैंने EEG Normal किया है, जो आपने मेहनत की है और मैं पूरा क्रेडिट ले रही हूँ और सारे ईश्वर को दे रही हूँ, ठीक है।
जी मैम। जी मैम बिल्कुल। आप, आपको तो क्रेडिट लेना ही चाहिए, आप नहीं होते तो बिल्कुल भी नहीं होता, हम क्या करते, आप गाइड नहीं करते तो हम क्या करते।
नहीं, एक्चुअली मुझे पता है सबसे ज्यादा मुझे आप लोगों से एनर्जी मिलती है, ऊर्जा मिलती है। क्यों? क्योंकि जब आपके ऊपर कोई इतना भरोसा करता है ना, तो आप कभी हार ही नहीं सकते। हार कब होती है? जब आपके ल-, ऊपर लोग डाउट करते हैं, ठीक है। और आप लोग इतने फेथ के साथ मेरे पास आते हैं कि मैं कभी ये सोच भी नहीं सकती हूँ। कभी-कभी मेरा लेट हो जाती है, जैसे मैं कहीं फ्लाई करती हूँ तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट हो जाता है, मुझे बहुत गिल्टी फील होता है, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग जितने भी लोग हैं वो यहाँ पे इतने दूर से आए हैं मुझसे मिलने, और जब ऐसे चेंजेस होते हैं ना तो मैं भी इतनी एक्साइटेड होती हूँ देखने के लिए कि क्या चेंज आया है ये बार।
और एक चीज मैम, आपको देख के ना कभी लो फील नहीं होता है, सच में लो फील नहीं होता है, नेगेटिविटी बिल्कुल नहीं आता है, पॉजिटिव वाइब्स आता है।
हाँ।
हाँ ठीक हो सकता है, बिल्कुल ठीक होगा आगे जाके, कोई, कोई नहीं, हाँ कुछ भी हो जाए आगे जाके ठीक होगा।
हाँ। हाँ।
तो देखा आपने, ये था इनका केवल थर्ड सेशन। थर्ड सेशन तक में ही रिपोर्ट्स Normal हो गई और ये सारे चेंजेस आ गए। इस बच्चे की पेरेंट्स की तरह आप भी बस विश्वास रखिए, पॉजिटिव रहिए और हिम्मत मत हारिए और Treatment शुरू करने में देर बिल्कुल ना करें। अधिक जानकारी के लिए या Dr. Nishi का अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आज ही कॉल करें seven zero six zero eight one nine triple three पर या अपनी डिटेल्स हमें ईमेल करें Dr. Nishi Bhatt at the rate Gmail dot com पर। इस बच्चे की तरह आपके बच्चे के जीवन में भी ऐसा ही बदलाव आ सकता है अगर सही तरीके से सही उपचार कराया जाए तो।
चलो हाई फाई करो। और वो दूसरा क्या करता है?
फॉलो करता है।